नमस्कार, जय जोहार। Chhattisgarh News में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए देखते हैं आज की 25 फटाफट काम की और महत्वपूर्ण बड़ी खबरों को। पर इससे पहले आप वीडियो को कहां से देख रहे हैं कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। छत्तीसगढ़ के आंगनबाड़ी केंद्र में चल रहा है पोषण अभियान। छत्तीसगढ़ के लगभग बावन हजार आंगनबाड़ी केंद्रों में महिलाओं और बच्चों को स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करने और उनके पोषण संबंधित देखभाल के लिए समझाइश दी जा रही है। गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ को एनीमिया और कुपोषण मुक्त बनाने के लिए गांव में महिला बाल विकास विभाग द्वारा सुपोषण रथ के माध्यम से जागरूकता लाई जा रही है। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने राज्य की समस्त प्रतिनिधि पंचायती राज संस्थान प्रतिनिधि, महिला स्व सहायता समूहों, प्रबुद्ध वर्ग, विद्यार्थी वर्ग, सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्रों के निकायों के प्रतिनिधि एवं समस्त जन समुदाय से अपील की है कि पोषण माह की गतिविधियों में पूरे उत्साह और ऊर्जा के साथ छत्तीसगढ़ को कुपोषण और एनीमिया मुक्त बनाने सहभागी बने। अब गौपालकों की तलाश में जुटी पुलिस, सूचना देने वालों को मिलेगा इनाम। धूमा सिलपहरी रोड में करीब दो महीने पहले सड़क हादसे में नौ मवेशियों की मौत हो गई। हादसे के बाद पुलिस ने कई सीसीटीवी की जांच के बाद ट्रक के चालक को गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया। वहीं गौपालक की जानकारी नहीं मिल पाई। पुलिस गाय को खुला छोड़ने वाले मा-, मालिकों के खिलाफ कार्रवाई करेगी। इसके लिए उनके मालिक की तलाश कर रही है। गाय के मालिकों की जानकारी देने वालों के लिए इनाम की घोषणा की गई है। एसपी रजनीश सिंह ने बताया कि 16 जुलाई को धूमा सिलपहरी रोड में सड़क हादसे में नौ मवेशियों की मौत हो गई। चरमराई बिजली व्यवस्था, हर रोज पाँच से छह बार हो रही बिजली गुल। छत्तीसगढ़ के रायगढ़ जिले में मौसम खराब होने के साथ ही साथ बिजली की आपूर्ति प्रभावित होने तो सामान्य बात है, लेकिन बिना मौसम खराब हुए बिजली की आंख मिचौली इन दिनों लोगों को समझ में नहीं आ रही है। इसको लेकर विभाग के प्रति लोगों का आक्रोश पनप रहा है। पिछले करीब सप्ताह भर से ये स्थिति देखने को मिल रही है कि शहर के अंदर ऐसा कोई वार्ड नहीं है जो बिजली की आंख मिचौली से प्रभावित ना हो रहा हो। रायपुर से बलौदा बाजार के बीच रेल लाइन सर्वे का सांसद बृजमोहन ने दिए निर्देश। सांसद बृजमोहन अग्रवाल ने छत्तीसगढ़ में ट्रेनों के लगातार निरस्त होने और देरी से चलने के कारण रेल यात्रियों को हो रही असुविधाओं पर नाराजगी जताई है और रेल अधिकारियों को इस परेशानी को जल्द से जल्द दूर करने के निर्देश दिए हैं। बृजमोहन अग्रवाल ने डीआरएम ऑफिस में रायपुर रेल मंडल के अंतर्गत आने वाले संसदीय क्षेत्रों के सांसदों के साथ दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के रेलवे अधिकारियों की बैठक ली। एलुमिना प्लांट में जान गंवाने वाले मजदूरों को पंद्रह पंद्रह लाख रुपए देगी कंपनी। जिले के एलुमिना प्लांट में हुए औद्योगिक हादसे में पीड़ित परिवारों को कंपनी द्वारा पंद्रह पंद्रह लाख रुपए की मुआवजा दी जाएगी। इसी प्रकार घायलों को तीन तीन लाख रुपए की राशि मिलेगी। गौरतलब है कि मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय द्वारा गत रविवार को एलुमिना प्लांट में हुए औद्योगिक हादसे में पीड़ित परिवारों को के साथ गहरी संवेदना जताते हुए जिला प्रशासन को उचित कार्यवाही के निर्देश दिए गए थे। कलेक्टर सरगुजा द्वारा एलुमिना प्लांट हादसे की जांच के लिए जांच दल का गठन कर दिया गया है।
प्रधानमंत्री आवास योजना के नए हितग्राहियों के लिए अच्छी खबर। राजधानी रायपुर में 15 सितंबर को आयोजित मोर आवास मोर अधिकार कार्यक्रम में छत्तीसगढ़ के साढ़े पाँच लाख हितग्राहियों को पीएम आवास की पहली किस्त जारी की जाएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वर्चुअल माध्यम से राशि जारी करेंगे। इसके साथ ही इस अवसर पर आवास प्लस एप्लीकेशन जारी होगा, जिसके जरिए आवासहीन लोग पीएम आवास के लिए आवेदन कर सकेंगे। उप मुख्यमंत्री विजय शर्मा ने बताया कि रायपुर में प्रधानमंत्री आवास को लेकर आगामी पंद्रह सितंबर को बड़ा कार्यक्रम है। पाँच करोड़ का सोना पंद्रह मिनट में लूटा, छत्तीसगढ़ में बड़ी चोरी, झारखंड की तरफ भागे चोर। छत्तीसगढ़ के बलरामपुर रामानुजगंज जिले से दिन दहाड़े चोरी की लूट का हैरान करने वाला मामला सामने आया है, जहां चोरों ने पार्षद और ज्वेलरी शॉप के मालिक की दुकान से पांच करोड़ रुपए का सोना महज पंद्रह मिनट में लूटा और मौके से फरार हो गए। मामला बुधवार की दोपहर एक बजकर पचास मिनट का है, जहां कुछ बाइक सवार बदमाश पहुंचे और बाइक रोककर सीधे ज्वेलरी शॉप में घुस गए। बदमाशों ने मैनेजर की कनपट्टी पर कट्टा लगाया और उसे गोली मारने की धमकी देते हुए आठ किलो का सोना उठाकर भाग निकले। बताया जा रहा है कि चोर झारखंड की तरफ भागे हैं। वहीं इस घटना के बाद पूरा रामानुजगंज शहर विरोध में बंद हो गया। नगर पंचायत पत्थलगांव को नगर पालिका बनाने की अधिसूचना छत्तीसगढ़ राजपत्र में प्रकाशित। नगर पंचायत पत्थलगांव को नगर पालिका गठित करने की अधिसूचना छत्तीसगढ़ राजपत्र में प्रकाशित हुई है। इसके साथ पत्थलगांव को नगर पालिका बनाने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। विदित हो कि मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने ग्राम किलकिला में आयोजित पूर्व केंद्रीय मंत्री स्वर्गीय कुमार दिलीप सिंह जूदेव की पुण्यतिथि चौदह अगस्त दो हज़ार चौबीस के दिन पत्थलगांव को नगर पंचायत से नगर पालिका बनाने की घोषणा की थी। जारी अधिसूचना के तहत इक्कीस दिनों तक दावा आपत्ति मांगी गई है। छत्तीसगढ़ में सीमेंट की बढ़ती कीमतों के खिलाफ होगा संग्राम, बोले धर्मेंद्र साहू। छत्तीसगढ़ में कुछ दिनों पहले सीमेंट की हर बोरी पर कीमतें पचास रुपए तक बढ़ा दी गई है। अब इसे लेकर कांग्रेस ने साय सरकार पर हमला बोला है। कांग्रेस ने रायपुर गांधी चौक स्थित कांग्रेस कार्यालय में सीमेंट के बढ़ते दामों को लेकर प्रेस वार्ता ली है। प्रेस वार्ता के दौरान कांग्रेस के पूर्व विधायक धर्मेंद्र साहू ने कहा कि छत्तीसगढ़ की सभी सीमेंट कंपनियों ने सीमेंट की प्रति बोरी के दाम में पचास रुपए तक का इजाफा किया है। बढ़े हुए दामों को सरकार को वापस लेना चाहिए। प्रदेश में पहली बार सीमेंट के दाम में प्रति बोरी पचास रुपए की वृद्धि की गई है। आफत की बारिश से छत्तीसगढ़ में बाढ़ के हालात, सीएम विष्णुदेव साय ने सभी जिला कलेक्टर को किया अलर्ट। छत्तीसगढ़ में लगातार हो रही भारी बारिश की वजह से कई जिलों में बाढ़ की स्थिति हो गई है। इसे लेकर सरकार सतर्क है। इससे निपटने के लिए सीएम विष्णुदेव साय ने संबंधित जिले के कलेक्टर को निर्देशित किया गया है। ये जानकारी मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने एक कार्यक्रम के दौरान दी। वन, वन्य प्राणी और पर्यावरण की रक्षा करते हुए प्राणों की आहुति देने वाले वन शहीदों की स्मृति में राष्ट्रीय वन शहीद दिवस मनाया गया है। इसी कड़ी में रायपुर के ऊर्जा पार्क स्थित राजीव स्मृति में एक कार्यक्रम आयोजित किया गया, जहां मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय पहुंचे और शहीदों को श्रद्धांजलि दी।
छत्तीसगढ़ के चीफ जस्टिस रमेश सिन्हा ने हाईकोर्ट और जिला कोर्ट के लिए RTI online web portal launch किया। पारदर्शिता और जवाबदेही बढ़ाने की दिशा में महत्वपूर्ण कदम उठाते हुए छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस रमेश सिन्हा ने हाईकोर्ट और राज्य की जिला न्यायपालिका के लिए सूचना के अधिकार को समर्पित RTI online web portal launch किया। सूचना तक डिजिटल पहुंच के माध्यम से नागरिक सशक्तिकरण में नए युग को चिन्हित करने के लिए पिछले सप्ताह वेब पोर्टल लॉन्च किया गया। लॉन्च के अवसर पर अपने संबोधन में चीफ जस्टिस सिन्हा ने नागरिकों को शासन में सार्थक रूप से शामिल होने के लिए सशक्त बनाने में सूचना तक पहुंच की महत्वपूर्ण भूमिका पर जोर दिया। महिला कांग्रेस के घेराव कार्यक्रम में बोले bhupesh baghel, छत्तीसगढ़ में सुशासन सिर्फ होर्डिंग्स में है। छत्तीसगढ़ की पूर्व सीएम bhupesh baghel ने मंगलवार को प्रदेश सरकार पर जमकर हमला बोला है और विष्णुदेव साय के नेतृत्व वाली बीजेपी सरकार को होर्डिंग्स वाली सुशासन सरकार करार देते हुए कहा कि राज्य में कानून व्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त हो चुकी है। प्रदेश में चार साल की बच्ची से लेकर पिछहत्तर साल की महिलाएं तक सुरक्षित नहीं हैं। पूर्व सीएम bhupesh baghel ने कहा कि छत्तीसगढ़ में आज चार साल की बच्ची से लेकर पिछहत्तर साल की महिला तक सुरक्षित नहीं है। सामूहिक बलात्कार हो रहा है, सरकार एफआईआर नहीं कर रही है। छत्तीसगढ़ में घर बनाना हुआ महंगा, सीमेंट की बोरी साठ रुपए महंगी, बृजमोहन ने अपने ही सरकार को घेरा। छत्तीसगढ़ में सीमेंट कंपनियों ने कीमतों में इजाफा कर प्रति बोरी 40 से 50 रुपए दाम बढ़ा दिया है। इससे दाम प्रति बोरी सीमेंट के दाम लगभग 310 रुपए हो गए हैं। प्रदेश में हर महीने करीब 30 से 32 लाख टन सीमेंट का प्रोडक्शन होता है, लेकिन यहाँ इसकी खपत महज 8 लाख टन ही होती है। बाकी माल दूसरे राज्यों में भेजा जाता है। वहीं सीमेंट की कीमतें बढ़ने के बाद इस पर सियासत भी तेज हो गई है। रायपुर से भाजपा सांसद बृजमोहन अग्रवाल ने इस मामले में अपनी सरकार को घेरा है। उन्होंने दरें कम करने के लिए केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारमण और सीएम विष्णुदेव साय को पत्र लिखा है। आंदोलन की राह में छत्तीसगढ़ के कर्मचारी महंगाई भत्ता एचआरए समेत चार सूत्रीय मांगों को लेकर प्रदर्शन। विष्णुदेव छत्तीसगढ़ के कर्मचारी एक बार फिर आंदोलन की राह पर हैं। केंद्रीय कर्मचारियों के समान महंगाई भत्ता एचआरए चार स्तरीय वेतनमान समेत चार सूत्री मांगों को लेकर प्रदेश भर की राज्य सरकार के कर्मचारी प्रदर्शन कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ कर्मचारी अधिकारी फेडरेशन के आह्वान पर पूरे प्रदेश के सरकारी कर्मचारियों ने सरकारी दफ्तरों के आगे विरोध प्रदर्शन किया और मशाल रैली निकाली। राजधानी रायपुर में भी कलेक्ट्रेट के सामने कर्मचारियों ने प्रदर्शन किया और अपनी मांगों को लेकर नारे लगाए। छत्तीसगढ़ के जिले में नगर सैनिकों की होगी भर्ती। छत्तीसगढ़ के युवाओं के लिए खुशखबरी है। बिलासपुर में लंबे समय बाद यानी लगभग 10 साल बाद नगर सैनिकों की भर्ती की जा रही है। संभाग में चार सौ पैंसठ पदों पर भर्ती निकली है। इसमें नगर सैनिक 200 और महिला छात्रावासों में महिला नगर सैनिकों के दो सौ पैंसठ पद निकाले गए हैं। इसके लिए संभाग के इक्कीस हजार युवाओं ने फॉर्म भरा है। भर्ती प्रक्रिया को लेकर जिले के भरनी परसदा स्थित अग्निशमन और एसडीआरएफ मैदान पर फिजिकल टेस्ट होगा। ये परीक्षा 16 सितंबर से 1 अक्टूबर तक आयोजित की जाएगी।
छत्तीसगढ़ स्वामी विवेकानंद तकनीकी विश्वविद्यालय भिलाई और S O E B I T cyber security Netherlands के बीच एमओयू पर हस्ताक्षर। छत्तीसगढ़ स्वामी विवेकानंद तकनीकी विश्वविद्यालय भिलाई और S O E B I T cyber security Netherlands के बीच एमओयू पर हस्ताक्षर किया। इस एमओयू के तहत दोनों संस्थान साइबर सिक्योरिटी में प्रशिक्षण और शिक्षा कार्यक्रमों का आयोजन करेंगे, संयुक्त अनुसंधान परियोजनाओं पर काम करेंगे और साइबर सिक्योरिटी के क्षेत्र में विशेषज्ञता के आदान प्रदान को बढ़ावा देंगे। सीएसवीटीयू के कुलपति प्रोफेसर एम के वर्मा ने कहा कि ये समझौता साइबर सिक्योरिटी के क्षेत्र में अपनी क्षमताओं को मजबूत करने और वैश्विक मान, मानकों को प्राप्त करने में मदद करेगा। सावधान, प्रदेश में तेजी से बढ़ रहा स्वाइन फ्लू का खतरा। रायपुर और बिलासपुर जिले में स्वाइन फ्लू का प्रकोप काफी बढ़ चुका है। चूँकि कबीरधाम जिले के लोग मुख्य रूप से व्यापारी और इलाज के लिए रायपुर और बिलासपुर ही जाते हैं, ऐसे में वहां का संक्रमण इस ओर न फैल जाए, इसका खतरा बना हुआ है। रोजाना कई दर्जन यात्री वाहन रायपुर और बिलासपुर से आवागमन करते हैं। बिलासपुर लगातार इसके मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है, साथ ही मौत के आंकड़े भी तेजी से बढ़ रहे हैं। लीज की जमीन का भू-भाटक जमा करने में लगा निगम, 50 लाख से अधिक का भुगतान। छत्तीसगढ़ के कोरबा जिले के नगर निगम की ओर से समय के साथ कई आवासीय कॉलोनियां बनाई गई हैं। ये आवासीय कॉलोनियां महाराणा प्रताप नगर, रविशंकर नगर, शिवाजी नगर, राजेंद्र प्रसाद नगर एवं साड़ा कॉलोनी के नाम से जानी जाती है। निगम ने जिस जमीन पर उक्त मकानों को बनाया है वो नजूल की जमीन है, जिसे निगम ने लंबी अवधि के लिए लीज पर लिया और मकान बनाकर लोगों को बेचा। पूर्व की सरकार में जब लीज की जमीन को फ्री होल्ड करने की प्रक्रिया आई, तब कई लोगों ने इसमें दिलचस्पी दिखाई। मलेरिया को कंट्रोल करने बस्तर पहुंची दिल्ली की टीम, ग्रामीणों को दिए गए ये आवश्यक दिशा निर्देश। नई दिल्ली से आई टीम बस्तर में मलेरिया नियंत्रण गतिविधियों की मॉनिटरिंग करने पहुंची है। एनसीवीडीसी नई दिल्ली के टीम द्वारा विकासखंड बस्तर नार, लोहंडी गुड़ा, बकावंड एवं मेडिकल कॉलेज का भ्रमण किया गया। साथ ही टीम के द्वारा निम्नलिखित सुझाव दिए गए। टीम के द्वारा निर्देशित किया गया है, मलेरिया के रोकथाम और नियंत्रण के लिए ग्राम स्तर से समुदाय में व्यापक प्रचार प्रसार किया जाए। अति संवेदनशील पहुंच विहीन क्षेत्रों में जांच उपचार की सुविधा मुहैया कराई जाए। बिना अनुमति नहीं होगी सीधी भर्ती, विभागों को निर्देश जारी। राज्य शासन के वित्त विभाग ने रिक्त पदों पर भर्ती के संबंध में आदेश जारी किए हैं। वित्त विभाग के निर्देश अनुसार जनवरी 2024 के पूर्व जिन पदों के लिए वित्त विभाग से भर्ती की अनुमति ली गई थी, उनकी अनुमति अब रद्द कर दी गई है। अब ऐसे सभी पदों पर पुनः वित्त विभाग से अनुमति प्राप्त करने के बाद ही विज्ञापन जारी किए जा सकेंगे और भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। इस निर्णय के तहत सीधी भर्ती के रिक्त पदों पर भर, भरने से पहले वित्त विभाग की अनुमति अनिवार्य कर दी गई है, जिससे सभी विभागों को नए सिरे से वित्तीय मंजूरी लेनी होगी।
अवैध महुआ शराब पर आबकारी विभाग ने की बड़ी कार्रवाई। कलेक्टर कार्तिकेय गोयल एवं पुलिस अधीक्षक दिव्यांग पटेल के निर्देश पर आबकारी विभाग द्वारा पुलिस चौकी जोबी के साथ मिलकर अवैध शराब के संदिग्धों पर कार्रवाई की गई है। अवैध शराब निर्माण एवं विक्रय की शिकायत मिलने पर आबकारी वृत्त खरसिया अंतर्गत ग्राम जोबी में कुल सात स्थानों पर एक साथ छापामार कार्यवाही की गई। मदिरा खरीदी की पुष्टि होने पर मनोज कुमार राठिया के आधिपत्य से एक सफेद रंग के जरिकेन में सात लीटर, एक पीले रंग के जरिकेन में दो लीटर एवं खरीद कर लाया गया 200 एमएल कुल नौ दशमलव दो सौ लीटर महुआ मदिरा जब्त कर आरोपी के विरुद्ध आबकारी अधिनियम के तहत गैर जमानतीय धारा के प्रकरण कायम कर जेल दाखिल की कार्यवाही की गई। बिना अनुमति बायोडीजल बेचने पर होगी कड़ी कार्रवाई, रायपुर कलेक्टर ने दिए निर्देश। कलेक्टर डॉक्टर गौरव सिंह ने बिना अनुमति के बायोडीजल की बिक्री करने पर कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। कलेक्टर ने स्पष्ट निर्देश दिया है कि बायोडीजल की बिक्री करने के लिए खाद्य विभाग की अनुमति अनिवार्य है। बायोडीजल के अवैध व्यापार और गड़बड़ी को रोकने के लिए खाद्य विभाग ने मानक प्रक्रिया सहित जारी किया है। कलेक्टर डॉक्टर गौरव सिंह जिन व्यक्तियों को जैव डीजल निर्माता एवं आउटलेट्स के प्रावधानों के संबंध में विस्तृत जानकारी प्राप्त करना है, वे खाद्य विभाग से संपर्क कर सकते हैं। ट्रैक की निगरानी के लिए ट्रेन में लगेंगे कैमरे। बीते कुछ दिनों में ट्रैक से छेड़छाड़ कर ट्रेन को पलटाने की साजिश के खुलासे हुए हैं। ऐसे में रेलवे मंत्रालय ने बड़ा फैसला लिया है। इसके तहत अब हर ट्रेन में कैमरे लगाए जाएंगे। ट्रेन के इंजन और कोच पर कैमरे लगेंगे। इंजन के सामने और साइड में कैमरे लगेंगे। फैसले के तहत एक ट्रेन में कुल आठ कैमरे लगाए जाएंगे। इन कैमरों के जरिए ट्रैक की निगरानी की जाएगी। एक साल में कैमरे लगाने का काम पूरा किया जाएगा। आईफोन 16 लॉन्चिंग पर बोले अश्विनी वैष्णव। आईफोन 16 की लॉन्चिंग पर भारत सरकार में इलेक्ट्रॉनिक और IT minister Ashwini वैष्णव ने कहा कि इन हैंडसेट को भारतीय फैक्ट्री में तैयार किया गया है। पीएम मोदी की मेक इन इंडिया की पहल के तहत ये आइकॉनिक प्रोडक्ट दुनिया भर के लिए तैयार हो रहे हैं। केंद्रीय मंत्री ने एक्स पर पोस्ट के साथ फोटो भी शेयर किया है। इसमें मेक इन इंडिया के लोगों ने के नीचे आईफोन 16 का फोटो लगाया गया है। जंग रुकवाने के लिए भारत ने दिया रूस को फॉर्मूला। बर्लिन में मौजूद भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि भारत ने रूस यूक्रेन के बीच चल रही जंग को रुकवाने के लिए रूस के सामने चार पॉइंट का फॉर्मूला रखा है। भारत ने रूस से कहा है कि ये शांति का समय है, युद्ध के मैदान पर कोई समाधान नहीं होगा। किसी भी सफल शांति प्रक्रिया के लिए रूस को बातचीत की मेज पर आना चाहिए। भारत संघर्ष को हर हल करने का तरीका खोजने की कोशिश में चिंतित और संलग्न है।
ये तो थी आज की बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज़ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।